जय मसीह की एंड गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए भजन संहिता अध्याय अठहत्तर आयत ग्यारह, Psalm chapter 78 verse 11। उन्होंने उसके बड़े कामों को और जो आश्चर्य कर्म उसने उनके सामने किए थे उनको भुला दिया। उसी अध्याय का आयत बयालीस, वर्स 42। उन्होंने ना तो उसका भुजबल स्मरण किया, ना वो दिन जब उसने उनको द्रोही के वश से छुड़ाया था। ये भजन आसाप द्वारा लिखा गया है। आसाप इज़राइलियों के बारे में लिखता है कि इज़राइलियों के जीवन में ये बड़ी गलती हुई कि वो लोग प्रभु के अद्भुत कामों को भुला दिया। ग्यारहवीं आयत में आसाप इस प्रकार लिखता है कि इज़राइलियों ने प्रभु के बड़े कामों को और परमेश्वर के आश्चर्य कर्मों को जो प्रभु ने उनके सामने किए थे उनको भुला दिया। मेरे प्रियो, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि प्रभु जो है इज़राइलियों के लिए अद्भुत कार्य करता है। बारहवीं आयत से लेकर सोलहवीं आयत तक हम लोग देख सकते हैं प्रभु ने उनके जीवन में किए हुए कुछ अद्भुत कार्यों के बारे में लिखा है। जैसे प्रभु ने उनको मिस्र देश से अद्भुत कर्म दिखाकर, अद्भुत कार्य कर कर उनको वहां से निकाला। तेरहवीं आयत में हम देख सकते हैं समुद्र को दो भाग करके उनको पार करा दिया, जल को ढेर के समान खड़ा कर दिया। फोर्टीन्थ आयत में दिन को तो बादल के खंभे से, रात भर अग्नि के प्रकाश के द्वारा उनकी अगुवाई की। पंद्रहवीं और सोलहवीं आयत में जंगल में चट्टाने फाड़ कर उनको मानो गहरे जलाशयों से मन माना पिलाता था, चट्टान से धाराएं निकाली और नदियों का सा जल बहाया। प्रभु ने इज़राइलियों के लिए बहुत अद्भुत कार्य किया। लाल समुंदर को दो किया, जब उनको प्यास लगी उनको पानी दिया, जब उनको भूख लगी तो उनके लिए मन्ना बरसाया, बटेरे भेजा। प्रभु रात को अग्नि के प्रकाश से और दिन को बादल के खंभे के रूप से उनके साथ रहा, उनकी अगुवाई की, उनको दुश्मनों से बचाया, उनके लिए जो कुछ चाहिए था परमेश्वर ने सब कुछ प्रदान किया। लेकिन जैसे ही वो लोग आगे बढ़ते गए, कुछ सालों बाद आसाप इज़राइलियों को देखकर कहता है कि ये लोग प्रभु के अद्भुत कार्यों को भूल गए। मेरे प्रियो, हमारे जीवन में हमें इस बात का ध्यान देना है कि हम प्रभु के अद्भुत कार्यों को नहीं भूलना चाहिए। एक आयत आपके सामने रखना चाहती हूँ, भजन संहिता 103 और उसका दूसरी आयत। यहाँ पर दाऊद इस प्रकार कहता है, हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कह और उसके किसी उपकार को नहीं भूलना।
दाऊद अपने आप से कहता है, दाऊद अपने आप को हिम्मत देता है, अपने आप को एनकरेज करता है। दाऊद ये कहता है, हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कह। प्रभु के किसी भी कार्य को, प्रभु के किसी भी आशीष को, प्रभु के किसी भी अद्भुत क्रियाओं को नहीं भूलना है। मेरे प्रियो, हमारे आत्मिक जीवन में हमें ये देखना है, क्या हम प्रभु के कार्यों को भुला देते हैं या परमेश्वर के उपकारों को हम याद करते हैं। मेरे प्रियो, भजन संहिता अठहत्तर जब हम पढ़ते हैं, वहाँ पर हम देख सकते हैं कि इजरायली लोग प्रभु के अद्भुत कार्यों को भुला दिया, इसलिए वो लोग कौन-कौन से पाप करते हैं। हम देख सकते हैं उसकी उन्नीसवीं आयत में वो लोग प्रभु के खिलाफ बोलने लगे। बाईसवीं आयत में हम देख सकते हैं वो लोग प्रभु पर विश्वास नहीं किया। फिर उसके बत्तीसवीं आयत में हम देख सकते हैं वो लोग अधिक पाप करते गए। छत्तीस और सैंतीसवीं आयत में हम देख सकते हैं वो लोग झूठ बोलने लगे, उनका हृदय प्रभु के सामने दृढ़ नहीं था। चालीसवीं आयत में वो लोग बलवा किया। फिर हम लोग बयालीसवीं आयत में देख सकते हैं कि वो लोग प्रभु के अद्भुत कार्यों को नहीं याद किया। देखिए मेरे प्रियो, ये सारी गलतियाँ इसलिए है क्योंकि वो लोग प्रभु के कार्यों को याद नहीं किया। बलवा करना, झूठ बोलना, चापलूसी करना, हृदय कच्चा होना, प्रभु पर विश्वास नहीं करना, प्रभु के खिलाफ बात करना, मेरे प्रियो ये सारी बातें हमारे जीवन में भी इसलिए होता है क्योंकि हम प्रभु के उपकारों को भूल जाते हैं। जब हम प्रभु के उपकारों को भूल देते हैं तब हम लोग कुड़कुड़ाने लगते हैं, हम लोग शिकायत करने लगते हैं, हमारे अंदर अविश्वास आता है। जब अगला परेशानी का सामना हमें करना पड़ता है तब हमारे अंदर विश्वास नहीं है क्योंकि हम प्रभु के कार्यों को भुला दिया है। मेरे प्रियो, जैसे दाऊद कहता है वैसे हम अपने आप से कहने पाए, हे मेरे मन, प्रभु के किसी भी उपकार को नहीं भूलना। परमेश्वर ने हमारे जीवन में अनगिनत उपकार किया है, इसलिए हम लोग इस प्रकार के गीत कलीसिया में भी गा-, गाते हैं, गिन गिन कर प्रभु की स्तुति करो, उसकी उपकारों को याद करते हुए परमेश्वर की स्तुति करना है। मेरे प्रियो, प्रभु ने मेरे जीवन में, आपके जीवन में अद्भुत कार्यों को किया है। पिछले दिनों को स्मरण कीजिए, कैसे हम लोग पाप में फंसे हुए थे, कैसे हम लोग शैतान के अलग-अलग बंधन में फंसे हुए थे, कैसे हमारा मन निराश था, लेकिन प्रभु ने उन सारी बातों से हमको छुड़ाकर हमारे अंदर एक नई उम्मीद और नई आशा देकर हमें एक नई सृष्टि बनाकर आज हम लोग प्रभु के संतान हैं। प्रभु के किसी भी उपकार को नहीं भूलना। इजरायलियों के समान हम ना बने, लेकिन हम प्रभु पर विश्वास कर कर परमेश्वर के मार्गों पर हम आगे बढ़े। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी। इजरायलियों ने जो गलती की प्रभु जी, वो गलती हम ना करें प्रभु जी। हम आपके किसी भी उपकार को नहीं भूलने वाले बने प्रभु जी।
आपके उपकारों को याद करते हुए एक एक उपकारों के लिए प्रभु जी हम लोग दिल की गहराई से आपको धन्यवाद देते हैं परमेश्वर पिता। आपका उपस्थिति हमारे साथ रहे प्रभु जी, हम आपसे दूर ना जाए प्रभु जी, हम आपके खिलाफ पाप ना करें प्रभु जी, हम आपको निराश ना करें कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी, लेकिन हमारा पूरा जीवन आपकी महिमा के लिए हम लोग जीने वाले बन जाए प्रभु। आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। God bless you all. जय मसीह की।